कालापीपल से कांग्रेस विधायक एवं पूर्व युवक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कुणाल चौधरी आज विधानसभा के दौरे पर रहे। आज विधायक चौधरी ने मीडिया से चर्चा में बताया कि मध्य प्रदेश में जब भी बीजेपी की सरकार आती है तो किसानों के पेट पर लात और छाती पर गोली मारी जाती है। अभी किसान के सामने जो खाद्य की स्थिति है, रोज किसान प्रताड़ित और परेशान है। कहीं ना कहीं मेरा सवाल जनता पार्टी से है, क्या किसान के खेती का रकबा बढ़ गया या देश से आवंटन कम हो गया? जब रकबा वही है, आवंटन वही है। विधायक चौधरी ने बताया कि हमारी कांग्रेस सरकार में, कमलनाथ की सरकार में किसानों को यूरिया भरपूर मिला करता था। जब बीजेपी की सरकार आती है तब सोसाइटी तो छोड़ो, बाजार में भी मिलता है और उसकी तिगुनी कीमतें चुकाना पड़ती है। ये सिर्फ खाद माफियाओं को पोषित करने का काम है। विधायक ने बताया, बीजेपी के किसान के साथ नफरत के भाव है, किसानों के साथ लूट मचाए और माफिया तंत्र को संरक्षण देने की काम करती है।
प्रदेश में जब भी बीजेपी की सरकार आती है तो किसान के पेट पे लात और छाती पे गोलियाँ मारी जाती है। किसान के सामने जो खाद की स्थिति है, रोज किसान प्रताड़ित और परेशान है। और कहीं ना कहीं मेरा एक सवाल भारतीय जनता पार्टी की सरकार से है, क्या किसान का खेती का रकबा बढ़ गया या देश से आवंटन कम हो गया? जब रकबा वही है, आवंटन वही है, तो फिर क्यों कांग्रेस की कमलनाथ जी की सरकार में पंद्रह महीने में यूरिया भरपूर मिला करता था और जब बीजेपी आती है तो सिर्फ सोसाइटियों पे तो यूरिया छोड़ो, सिर्फ बाजारों में मिलता है जो तिगनी कीमत पे बिकता है। और ये खाद माफिया को पोषित करने का काम, पोषण देने का काम कौन सा तंत्र कर रहा है, कौन सी भ्रष्ट सरकार कर रही है? सिर्फ किसान के साथ नफरत के जो भाव बीजेपी के हैं, कैसे किसानों के नाम पे लूट मचाए और माफिया तंत्र को संरक्षण दे, ये काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। स्पष्ट रूप से रोज बयान आते खाद पर्याप्त है तो जाति का है, इस बात का जवाब देने का काम मुख्यमंत्री करें।
कालापीपल से दिलीप माहेश्वरी की रिपोर्ट।